विश्व के नंबर दो सबसे रईस इंसान गौतम Adani बचपन में आठ बाई दस की दुकान में कपड़े बेचा करते थे। अपनी मेहनत और काबिलियत के अलावा उन्हें पुरानी सरकारों के ईडी, सीबीआई और पुलिस के बेजा इस्तेमाल को भी सहना पड़ा। और जितनी भी गलतियां उनके खिलाफ की गई थी पुरानी सरकारों वाली पार्टियों ने, वो आज उनके लिए सम्मान समारोह का आयोजन कर रही हैं। साठ हजार एकड़ से ज्यादा की जमीन उन्हें दी जा रही है। rajasthan में एक इन्वेस्ट समिट के नाम से कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है, जिसके बारे में गलत सूचनाएं दी जाती हैं। सबसे बड़ी गलत सूचना जो दी गई, जिसको बड़े नेताओं ने भी झूठ बोला कि Adani ने साठ हजार करोड़ रुपए इस समिट में आकर इन्वेस्ट करने का वादा किया है। कहानी की शुरुआत होती है दो हज़ार दो से, जब गौतम Adani पहुंचते हैं दिल्ली और उन्हें अरेस्ट कर लिया जाता है एक फर्जी मुकदमे में। दो हज़ार दो के अंदर बहुत सारी घटनाएं चल रही थी गुजरात के अंदर, जिसके अंदर तत्कालीन चीफ मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और गौतम Adani जैसे कई सारे उद्योगपतियों को निशाना बनाया जा रहा था। जैसे ही गौतम Adani की फ्लाइट अहमदाबाद से दिल्ली पहुंचती है, वहां पर अचानक से उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है और जेल भेज दिया जाता है। इस समय तक Adani ग्रुप की संपत्ति बयालीस सौ करोड़ रुपए से ऊपर पहुंच चुकी थी और उनके ऊपर चीटिंग केस डाला जाता है कुछ हजार रुपए का। इससे पहले उनके खिलाफ और फर्जी मुकदमे दर्ज किए जाते, उनके वकील जिरह करते हैं और कोर्ट ऑर्डर करता है उनकी बेल देने का। यह कोई अकेला केस नहीं था, गुजरात के अंदर जितने भी इंडस्ट्रियलिस्ट थे उनके ऊपर इस प्रकार के केस किए जा रहे थे, जानबूझकर उन्हें पीछे खींचा जा रहा था। सभी लोग इस बारे में सोच रहे थे कि आखिर ये हुआ कैसा। उनके वकील आकर फाइनली बताते हैं कि उनके खिलाफ एक मुकदमा दर्ज किया जाता है, मगर उनको इसकी सूचना नहीं दी जाती उनके रजिस्टर्ड ऑफिस पे। कंपनी के खिलाफ एक केस किया जाता है, मगर कंपनी के रजिस्टर्ड ऑफिस की जगह कहीं पर भी भेज दिया जाता है और कोर्ट को यह बताया जाता है कि अभियुक्त आ नहीं रहा, मजबूरन कोर्ट को उनके खिलाफ वारंट इशू करना पड़ता है। कोर्ट के सामने सारे तथ्य रखे जाते हैं, कोर्ट समझ जाता है, उनको तुरंत बेल प्रदान कर दी जाती है और यहां से शुरू हो जाती है Adani की असली कहानी की, जहां पर वो पीछे मुड़कर नहीं देखते। सामने वाली पार्टियां भी इनके बुरी तरह पीछे पड़ी हुई थी और उनके पास में सत्ता की चाबी भी थी। दो हज़ार दस में एक और ऐसी ही बात होती है, उनके छोटे भाई को गिरफ्तार कर लिया जाता है, वो भी ड्यूटी एवेजन केस में। गुजरात बहुत ही तेजी से ग्रो कर रहा था, सभी उद्योगपति ग्रो कर रहे थे, मगर उनके ऊपर जो केस होता है वो गुजरात में नहीं गोवा में होता है, जहां पर कांग्रेस की सरकार होती है, वहां से एक वारंट इशू होता है। सभी लोग इस केस को लेकर बड़े हैरान थे, क्योंकि मामला ही कुछ ऐसा था कि Adani समूह के ऊपर आरोप लगा था कि जो अस्सी लाख रुपए उन्होंने ड्यूटी बचाई है उसके लिए सीबीआई उनके पीछे पड़ी है। इस समय तक Adani ग्रुप छब्बीस हजार करोड़ रुपए का हो चुका था, मगर उनके ऊपर आरोप लगता है अस्सी लाख रुपए की ड्यूटी को बचाने का, और जिसके लिए सीबीआई और ईडी उनके पीछे लगती है, जबकि यह मामला साधारण कस्टम्स का था। पूरी मीडिया इस बात को डिस्कस कर रही थी कि इतने हजार करोड़ रुपए का ग्रुप इतनी छोटी चोरी क्यों करेगा और उसके लिए सीबीआई, ईडी जैसी एजेंसीज क्यों पीछे पड़ेंगी। जिस भी देश में इस प्रकार की घटनाएं होती हैं वो आगे नहीं बढ़ पाता।
अमेरिका इसीलिए आज के समय सबसे आगे है। समय बदलता जाता है, दोनों ही इंसान आगे बढ़ते जाते हैं। एक देश का प्रधानमंत्री बनता है और दूसरे का नाम विश्व के सबसे ज्यादा रईस लोगों में शामिल हो जाता है। 2014 के बाद भारत की विदेश नीति और उद्योग नीति में क्रांतिकारी परिवर्तन हुए हैं और अब जाकर विपक्षी पार्टियां मान भी रही हैं और सम्मान भी कर रही हैं। rajasthan जैसे राज्य जहां पर केंद्र की विपक्षी पार्टियां राज कर रही है, यहां पर Investment का अकाल पड़ता है, इसीलिए इन्वेस्टर समिट किया जाता है। देश का पूरा उद्योग जगत के खिलाफ जिस प्रकार से कुछ समय से विपक्षी पार्टियों ने लामबंदी की है, पूरा उद्योग जगत उनसे नाराज है, इसीलिए यह प्रोग्राम का आवश्यकता बहुत ज्यादा थी। पूरा का पूरा प्रोग्राम केवल और केवल Adani के इर्द गिर्द ही घूमता रहा और rajasthan के चीफ मिनिस्टर उनके आगे पीछे हमेशा दिखाई दिए। आला कमान की तरफ से मुख्यमंत्री को निर्देश दिए जाते हैं कि सारी पुरानी बातें भूल जाएंगे, नए आरोप हम नहीं लगाएंगे, कैसे भी करके इन सारे उद्योगपतियों को मनाओ, इनके साथ में हम आगे लड़ना नहीं चाहते। जैसे तैसे उद्योगपति आने की हामी भरते हैं, मगर लास्ट समय तक वो नाराज ही चल रहे थे। जिस आदमी के लिए पूरी सरकार पलक पावड़े बिछाए बैठी थी, उन्होंने यहां पर आने की मनाही कर दी और उसका सबूत है यह दस्तावेज। ब्यूरो ऑफ Investment प्रमोशन के अंदर जितने उद्योगपति आने वाले थे उन सबका इंतजाम फाइव स्टार होटल में किया गया था और पूरी की पूरी लिस्ट के अंदर कहीं पर भी गौतम Adani का नाम शामिल नहीं था। लास्ट तक उन्होंने मना किया, मैं एक पैसा इन्वेस्ट नहीं करने वाला। जिन लोगों ने गरीबी देखी होती है, अपनी मेहनत से आगे बढ़े होते हैं, वो असूलों के सामने समझौता नहीं करते और इनके असूल ही इनकी मजबूती हैं। Adani समूह की सबसे बड़ी मजबूती उनका कमिटमेंट है। जो भी वो कमिटमेंट कर देते हैं उसको नुकसान खाकर भी पूरा करते हैं। कई ऐसे मौके आए और सभी उद्योगपति इसीलिए उनके ऊपर विश्वास करते हैं। उनके यहां तक पहुंचने के पीछे सरकार के तौर पर कितनी पॉलिटिक्स उनके साथ की गई, सभी उद्योगपतियों को पता था और यही बात सबसे ज्यादा आड़े आ रही थी उन विपक्षी पार्टियों के लिए भी जो अब गुजरात के अंदर जाकर इलेक्शन लड़ने वाले हैं और जहां पर लोग उनको बाहर से ही मना कर रहे हैं। जैसे तैसे Adani Investment समिट में पहुंचते हैं, उन्हें लगता है कि चलो आज सीखे, कोई बात नहीं, आगे के लिए ठीक रहेगा। और यह बयान जारी किया जाता है कि Adani की तरफ से साठ हजार करोड़ रुपए का Investment rajasthan आ रहा है। ये जो साठ हजार करोड़ रुपए का Investment है, इसके लिए Adani ने दो हज़ार पंद्रह के अंदर जब बीजेपी सरकार थी उसी समय Investment की घोषणा कर दी थी और आधा काम पूरा भी हो चुका है। दो हज़ार पंद्रह में जब भाजपा की सरकार थी उसी समय Adani ने दस हजार मेगावाट के सोलर पावर पार्क की घोषणा कर दी थी, जिसके लिए हजारों एकड़ जमीन उनको अलॉट भी कर दी गई थी और जिसका मुद्दा विपक्षी पार्टियां सदन के अंदर चीख चीख कर उठाती हैं। मगर दो हज़ार इक्कीस के अंदर जो डॉक्यूमेंट सामने आता है उससे पता पड़ता है कि rajasthan में कांग्रेस सरकार ने बीजेपी से भी ज्यादा चालीस हजार बीघा जमीन Adani को और अलॉट कर दी है। कोई इस बात के ऊपर यकीन नहीं कर पाता कि जो लोग चौदह हजार बीघा जमीन का शोर मचा रहे हैं, वही लोग चालीस हजार बीघा जमीन Adani को अलॉट कर रहे हैं उसी दाम पर। 2015 के अंदर साठ हजार करोड़ रुपए का जो Investment Adani समूह ने rajasthan में किया था, वही का वही Investment 2022 के अंदर 2022 का किया बताया जा रहा है। कुल मिला के बात यह है कि जब इंडस्ट्री आगे बढ़ेगी तो देश आगे बढ़ेगा, और अब जाकर ऐसे लोगों को बात समझ में आ गई जो कल तक मानते नहीं थे। भारत से कम आबादी होने के बावजूद अमेरिका भारत से बहुत ज्यादा समृद्ध इसलिए है क्योंकि वहां की इंडस्ट्रीज बहुत ज्यादा समृद्ध हैं, इंडस्ट्री कमाई करती हैं, सरकार नहीं किया करती। बहुत सारे बड़े देश इस प्रकार की साजिशें जरूर करते हैं कि भारत के अंदर उद्योगपतियों के खिलाफ माहौल बना दिया जाए, मगर अब जाकर कुछ लोगों को यह बात समझ में आ गई कि वो विदेशी साजिशों का शिकार ना हो। अगर इस प्रकार का माहौल आगे भी पार्टियां रखती हैं तो कई ऐसे छोटे व्यापारी बड़े Adani बनकर दिखाई देंगे आने वाले समय में, क्योंकि कमाई वाला काम सरकारें नहीं करती, उद्योगपति करते हैं, देश के बाहर भी जाते हैं अमेरिका जैसे, और अपने देश के अंदर पैसा और जॉब्स लेकर आते हैं, देश की समृद्धि होती है। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।